Hello everyone, welcome back to our YouTube channel. दोस्तों आज के इस वीडियो में अपन जो RAS MAINS का पेपर सेकंड है उसके कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का सॉल्यूशंस करने वाले हैं। तो दोस्तों सबसे पहले देखते हैं अपन जो 15 वर्ड में जिन क्वेश्चंस के आंसर देने होते हैं वह है क्वेश्चन। तो फ्रेंड्स फर्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य के पाचन तंत्र में प्रोटीन पाचक दो एंजाइमों के नाम लिखिए। तो जो मनुष्य का पाचन तंत्र है उसमें प्रोटीन पाचक दो एंजाइम कौन कौन से हैं? तो एंजाइम्स है पेप्सिन, ट्रिप्सिन, फाइमोट्रिप्सिन, कार्बोक्सीपेप्टाइडेज और रेनिन। ये एंजाइम्स है पाचन तंत्र में प्रोटीन पाचक में सहायक। नेक्स्ट सेकंड क्वेश्चन है, लिम्फ को परिभाषित करते हुए इसके दो कार्य लिखिए। तो लिम्फ क्या है? लसिका। लसिका एक तरल द्रव है जो मानव की कोशिकाओं के मध्य पाया जाता है। इसका संगठन ऊतक द्रव्य में तथा रुधिर प्लाज्मा के समान होता है। और इसके कार्य क्या है लसिका के? यह पोषक तत्वों तथा हार्मोन्स का वाहन होता है। पोषक तत्वों तथा हार्मोन्स का वाहक यह होता है लसिका द्रव्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एपिग्लोटिस के शरीर में स्थिति और कार्य लिखिए। एपिग्लोटिस क्या है, इसके शरीर में स्थिति क्या है और इसके क्या क्या कार्य हैं? तो एपिग्लोटिस, एपिग्लोटिस के शरीर में स्थिति स्वर यंत्र लेंटिक्स के ऊपर गले में होती है और इसके जो कार्य हैं वह श्वास नली व आहार नली में स्विच का कार्य करना है, जो ये सुनिश्चित करता है कि वायु श्वास नली में तथा भोजन आहार नली में जाए। यही सुनिश्चित करता है कि वायु तो श्वास नली में जाए और भोजन आहार नाल में जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है बीटी। बीटी का पूरा नाम व जैव प्रौद्योगिकी में इसके उपयोग लिखिए। तो बीटी का पूरा नाम है बेसिलस थुरिंजिएंसिस और इसके उपयोग क्या है बीटी के? इसके उपयोग से जैव प्रौद्योगिकी के माध्यम से रोग प्रतिरोधक क्षमता में वृद्धि करता है। तो जैव प्रौद्योगिकी के माध्यम से यह रोग प्रतिरोधक क्षमता में वृद्धि करता है और वनस्पतियों की प्रजातियों में विषम परिस्थितियों में उत्पादन हेतु यह उपयोग किया जाता है बेसिलस थुरिंजिएंसिस। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, विटामिन के का रासायनिक नाम और इसकी कमी से होने वाले रोग और विटामिन के के प्रमुख स्रोत क्या है? तो रासायनिक नाम है इसका विटामिन के का फिलोक्विनोन और इसकी कमी से होने वाले रोग रक्त का थक्का नहीं बनना, ये मुख्य रोग है इसका। और रोग का नाम इसको क्या बोलते हैं? हेमरेज। रक्त का थक्का नहीं बनने वाले रोग को हेमरेज बोलते हैं। अब विटामिन के के स्रोत क्या है? हरी पत्तेदार सब्जियां, टमाटर और पनीर, ये आदि विटामिन के के मुख्य स्रोत हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, कैंसर की परिभाषा व कारण लिखिए। शरीर में कोशिकाओं व ऊतकों की असामान्य वृद्धि को कैंसर कहते हैं। अनियंत्रित रूप में वृद्धि यह करते रहते हैं, इसमें कैंसर में अनियंत्रित रूप में कोशिकाओं में वृद्धि होती रहती है। और इसका जो मुख्य कारण है कैंसर का जो कारण है होने का वह है धूम्रपान, रासायनिक कार्सिनोजेनिक कारक। एक तो धूम्रपान है और एक रसायन कार्सिनोजेनिक कारक है, जैसे एक्स रेज हुआ, यूवी रेज हुई इत्यादि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिकल सेल एनीमिया के कारण और वह प्रभाव लिखिए। सिकल सेल एनीमिया जो रोग है उसके का, क्या कारण होने के और उसके प्रभाव क्या है ये बताने हैं फिफ्टीन वर्ड में। जो कारक है वह तो जो इसका ये कारक है मुख्य, वह तो है उत्परिवर्तन के कारण है। प्रभावित गुणसूत्र ग्यारह है, उत्परिवर्तन के कारण होता है। और इसमें जो इसका वाहक होता है किस गुणसूत्र की वजह से होता है, जो प्रभावित होता है इसमें जो गुणसूत्र, तो गुणसूत्र ग्यारह इससे प्रभावित होता है सिकल सेल एनीमिया में। और इसके प्रभाव है सिकल सेल एनीमिया में आरबीसी हेशियाकार हो जाती है, जिससे रक्त में ओटू परिवहन की क्षमता घट जाती है। इससे एनीमिया का खतरा बढ़ बढ़ जाता है। इसे हीमोलिटिक एनीमिया रोग कहते हैं। ये रक्त में ऑक्सीजन की कमी से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डॉक्टर हरगोविंद खुराना पर संक्षिप्त जानकारी दीजिए। तो डॉक्टर हरगोविंद खुराना कौन थे? डॉक्टर हरगोविंद खुराना को उन्नीस सौ अड़सठ में चिकित्सा का नोबेल पुरस्कार प्रोटीन संश्लेषण में न्यूक्लियोटाइड की भूमिका हेतु प्रदान किया गया। इन्होंने आरएनए व डीएनए में प्रोटीन संश्लेषण की कार्य प्रणाली के बारे में अध्ययन किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, पोष स्तर ट्रॉपिक लेवल की परिभाषा व उदाहरण दीजिए। तो पोष स्तर क्या है? सभी जीव अपने पोषण या आहार के स्रोत के आधार पर आहार श्रृंखला में एक विशेष स्थान ग्रहण करते हैं, जिसे पोषण स्तर कहते हैं। जैसे उत्पादक पोष स्तर फर्स्ट है, प्राथमिक उपभोक्ता पोष स्तर सेकंड, और तृतीयक उपभोक्ता पोष स्तर थर्ड, और फोर्थ जो पोष स्तर फोर्थ है वह है तृतीयक उपभोक्ता। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number ten, solar jet क्या है? सोलर जेट परियोजना के अंतर्गत रासायनिक रिएक्टर का निर्माण किया गया है। इसमें हवा से सीओ टू, सौर ऊर्जा व पानी का ईंधन के रूप में प्रयोग होता है। यह एक बायोफ्यूल है जो नवीकरणीय स्रोत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन, असहभोजिता से क्या तात्पर्य है, उदाहरण सहित समझाइए। तो असहभोजिता क्या है? यह दो भिन्न भिन्न प्रजातियों के मध्य का उदाहरण है जिसमें एक को नुकसान व दूसरा अप्रभावित रहता है। और उदाहरण क्या है असहभोजिता के? पेनिसिलियम जो बैक्टीरिया नष्ट करता है और ब्लैक वालनट जो शाकाहारी पौधों की जड़ों को नष्ट करता है। एंड फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, बीटा व गामा जैव विविधता क्या है? What is beta and gamma biodiversity? Beta जैव विविधता यह परितंत्र के मध्य विविधता की तुलना है। इसे प्राय पारितंत्र में प्रजातियों की संख्या में परिवर्तन के मध्य के माध्यम से मापते हैं। बीटा जैव विविधता यह एक पारितंत्र के मध्य विविधता की तुलना है। इसे प्राय पारितंत्र में प्रजातियों की संख्या में परिवर्तन के माध्यम से मापते हैं।
घास और वन, जैसे बीटा जैव विविधता का एग्जाम्पल है, ये इधर घास है, ये वन है। और गामा जैव विविधता में क्या होता है कि घास और वन और मरुस्थल, ये तीनों इसमें शामिल होते हैं। यह क्षेत्र विशेष में सभी पारितंत्र की विविधता की माप है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, Rajasthan में धोख वन की स्थिति और विस्तार लिखिए। तो Rajasthan में धोख वन की स्थिति कितनी है, कितने परसेंट है? ये कुल वनों का लगभग अट्ठावन पॉइंट ग्यारह परसेंट है। और विस्तार कहाँ का है? अरावली के पश्चिमवर्ती अर्धशुष्क क्षेत्रों में, जैसे सीकर, झुंझुनू, जालोर, जोधपुर के पूर्ववर्ती भाग तथा टोंक, सवाई माधोपुर और जयपुर आदि क्षेत्रों में इन धोख वनों का विस्तार है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, वन रिपोर्ट 2017 के अनुसार Rajasthan में सर्वाधिक व न्यूनतम वन क्षेत्रफल प्रतिशत वाले जिलों के नाम लिखिए। तो जो वन रिपोर्ट 2017 है उसके अनुसार उदयपुर में सर्वाधिक वन क्षेत्रफल प्रतिशत है और जोधपुर में न्यूनतम वन क्षेत्रफल प्रतिशत है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, बीकानेरी चोकला किसकी नस्ल है व इसकी विशेषता लिखिए। बीकानेरी चोकला भेड़ की नस्ल है जिसे भारत की मेरिनो कहा जाता है। विशेषता क्या है? प्राप्त ऊन फाइन तथा मध्यम किस मध्यम किस्म का इसमें ऊन होता है। इससे औसतन एक पॉइंट चार से दो पॉइंट तीन किलो ऊन प्रतिवर्ष प्राप्त होता है। तो बीकानेरी चोकला में भेड़ की नस्ल है। ये बीकानेर चोकला क्या है? एक एक प्रकार की भेड़ की नस्ल है, इसे भारत की मेरिनो कहा जाता है। और इसकी विशेषता है जो इससे ऊन प्राप्त होता है वह फाइन तथा मध्यम किसका मध्यम किस्म का होता है। और इसे औसतन एक पॉइंट चार से दो पॉइंट तीन किलो ऊन प्रति वर्ष प्राप्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एफएमडी का पूरा नाम व इसके उपचार क्या है? तो एफएमडी का पूरा नाम है खुरपका एवं मुंहपका रोग, खुरपका एवं मुंहपका रोग। और इसके उपचार क्या है? पोटेशियम परमैंगनेट का इसमें उपयोग किया जाता है इसके उपचार के लिए। Next question, question number seventeen, Rajasthan के कोई चार प्रमुख औषधीय फसलों के नाम लिखिए। तो Rajasthan के कोई चार प्रमुख औषधीय फसलों के नाम लिखने हैं। अश्वगंधा, इसबगोल, सफ़ेद मूसली और एलोवेरा। ये औषधीय फसलें हैं, अश्वगंधा, इसबगोल, सफ़ेद मूसली और एलोवेरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पान मेथी के उत्पाद क्षेत्र और विशेषता लिखिए। उत्पादन क्षेत्र है, सर्वाधिक उत्पादन नागौर में होता है पान मेथी का। और विशेषता क्या है? नागौर की हरी मेथी, पान मेथी अपनी खुशबू के लिए विश्व भर में प्रसिद्ध है। तो फ्रेंड्स इसकी सबसे बड़ी खूबी क्या है? यह अपनी खुशबू के लिए विश्व भर में प्रसिद्ध है पान मेथी, और नागौर में यह उत्पादित होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, राजफेड के कार्यों का उल्लेख कीजिए। प्राथमिक क्रय विक्रय सहकारी समितियों के माध्यम से राज्य के किसानों को उचित मूल्य पर विभिन्न कृषि आदान उपलब्ध करवाना एवं उनके कृषि उत्पादों की खरीद, बिक्री एवं प्रोसेसिंग की समुचित व्यवस्था कर आवश्यक मार्गदर्शन करना ही राजफेड के मुख्य कार्य हैं।
Question number twenty, crop camel का सामान्य नाम व इसकी विशेषताएं लिखिए। क्रॉप कैमल क्या है, इसका सामान्य नाम एवं इसकी विशेषताएं। ज्वार की फसल बहुत ही सूखा सहनशील फसल है। ज्वार की फसल बहुत ही सूखी होती है, सहनशील फसल है, अतः इसे क्रॉप कैमल कहा जाता है। तो ये इसकी मुख्य विशेषता है कि यह सूखा सहनशील फसल है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, भीलों के धार्मिक जीवन का उल्लेख कीजिए। तो भीलों का जो धार्मिक जीवन है उसका ओनली पंद्रह शब्द में आंसर देना है। मर्द पूर्वजों की पूजा करते हैं, टोटम देवता की आराधना करते हैं, केसरियानाथ जी की ये पूजा करते हैं, इनको प्याला पीने के बाद ये झूठ नहीं बोलते हैं। केसरियानाथ जी की पूजा करते हैं और उनका प्याला पीने के बाद ये झूठ नहीं बोलते हैं। और प्रकृति पूजा, धार्मिक कर्मकांड व अंधविश्वासी होते हैं ये। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, सापेक्ष एवं निरपेक्ष निर्धनता से क्या आशय हैं? सापेक्षिक गरीबी, सामान्यतः गरीबी सापेक्ष अवधारणा है जिसके अंतर्गत समाज और औसत व्यक्ति के जीवन स्तर की तुलना में किसी व्यक्ति के उपभोग, आय व संपत्ति के अभाव को सापेक्षिक गरीबी कहते हैं। सामान्य शब्दों में कहा जाए तो सापेक्षिक गरीबी के अंतर्गत व्यक्तियों की आय, जीवन स्तर आदि की तुलना की जाती है। और निरपेक्ष गरीबी क्या है? निरपेक्ष गरीबी की स्थिति, गरीबी की स्थिति में मनुष्य की बुनियादी आवश्यकताओं जैसे भोजन, सुरक्षित पेयजल, स्वच्छता सुविधाएं, स्वास्थ्य एवं शिक्षा इत्यादि का अभाव होता है। भारत में निरपेक्ष गरीबी का अनुमान लगाने के लिए गरीबी रेखा की धारणा का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty three, green bond क्या है? What is green bond? हरित परियोजनाओं के वित्त पोषण के लिए एक ऋण साधन है जिसके द्वारा निवेशकों से धन प्राप्त किया जाता है। इससे जुटाए धन का खर्च हरित परियोजनाओं में लगाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, अंतरिम अंकेक्षण का अर्थ लिखिए। Write the meaning of the अंतरिम ऑडिटिंग। जब किसी वित्तीय वर्ष में किसी भी समय अथवा वर्ष के बीच में लेखा, जब किसी पुस्तकों का अंकेक्षण समय तक की लाभ हानि व आर्थिक स्थिति को जानने के लिए कराया जाता है तो उसे अंतरिम अंकेक्षण कहते हैं। तो अंतरिम अंकेक्षण क्या है? किसी वित्तीय वर्ष में किसी भी समय अथवा वर्ष के बीच में लेखा जब किसी पुस्तकों का अंकेक्षण समय तक, किसी फिक्स समय तक की लाभ हानि व आर्थिक स्थिति को जानने के लिए किया जाता है तो उसे अंतरिम अंकेक्षण कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty five, I N S Arihant के बारे में जानकारी दीजिए। तो भारत की यह स्वदेश निर्मित पहली परमाणु पनडुब्बी है। नाभिकीय त्रय से परमाणु हमला करने की क्षमता इसमें पूर्ण क्षमता है। यह शक्ति प्राप्त करने वाले भारत विश्व का छठा देश बना है। तो जो दोस्तों I N S Arihant की जो ये शक्ति प्राप्त करने वाला यह भारत छठा देश बना है और इसका वजन छः हज़ार टन है I N S Arihant का। और advance technology vessel A T V project के तहत विशाखापट्टनम में ये बनाया गया है, विशाखापत्तनम में इसका निर्माण किया गया है। तो फ्रेंड्स ये थे Science से संबंधित मोस्ट इंपॉर्टेंट पच्चीस क्वेश्चंस जिनका आंसर फिफ्टीन वर्ड में देना होता था। तो आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट एंड शेयर जरूर करें। ओके फ्रेंड्स, जय हिंद, वंदे मातरम।